नमस्कार। अपने राज को छुपाना सीखो। आपकी जो share karne ki aadat है ना, उसको कैसे रोकें? बहुत से लोग कहते हैं सर क्या करें, हम बातों ही बातों में अपने राज लोगों को कह देते हैं, हम अपने राज कैसे छुपाएं? कुछ लोग बातों नहीं होते हैं, वो उनके दिल, उनके मन में कुछ रुकता नहीं है, वो जो होता है जो सब कुछ सामने वालों को बोल देते हैं। और जब बोलते हैं तो फिर क्या होता है, कभी-कभी उनको नुकसान उठाना पड़ता है। क्योंकि खुद का राज क्या होता है, कुछ खुद की कमजोरियां होती है, कुछ ऐसे सीक्रेट होते हैं जो आप लोगों को बता देते हैं, और फिर क्या होता है, आपको नुकसान झेलना पड़ता है। तो बातें share karne ki adat kaise रोकें, अपने सीक्रेट कैसे छुपाएं? कुछ राज तो हर इंसान के ऐसे होते हैं ना जो उनके सीने में दफन होते हैं, वो कभी बाहर नहीं आते और नहीं आने चाहिए। जब वो बाहर आए तो आपको नुकसान उठाना पड़ा। अब ऐसी कौन सी बातें हैं, जैसे आपका अपमान हुआ किसी को मत बताना, आपका नुकसान हुआ हो किसी को मत बताना, आपका कहीं मजाक उड़ा हो किसी को मत बताना, आपकी कोई कमजोरी है किसी को मत बताना। ये तो आपको पता है कि ये चीजें किसी को नहीं बतानी, लेकिन आप क्या करते हो, बातों ही बातों में बता देते हो, अपना मजाक बता देते हो, अपनी कमजोरी सामने वाले को बता देते हो, अपना अपमान सामने वाले को बता देते हो। अपने दोस्त होते हैं जो हंसी मजाक कर रहे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं, उनको हंसी मजाक में अपनी अपनी कमजोरी, अरे यार मेरी ये कमजोरी है यार, अरे यार मेरा भी वहाँ मजाक उड़ाता है यार, अरे यार मेरा भी उस वक्त इस, इस बात को लेकर अपमान हुआ था। आप बातों ही बातों में सामने बता देते हो, लेकिन वही लोग फिर दूसरी जगह आपका मजाक उड़ाते हैं। तो अपनी बातें शेयर करने से कैसे रोके खुद को, सीक्रेट कैसे छुपाए, ये तरीके हैं। अगर आप इनको फॉलो करोगे ना तो आप भी अपना सीक्रेट छुपा पाओगे, आप भी बातें share karne ki adat को रोक पाओगे। सबसे पहले तो भावनाओं में मत बहे। कभी कभी क्या होता है, चार पांच दोस्त बैठे और आ-, आराम से बातें कर रहे हैं, मस्त कर रहे हैं बस, लेकिन जब सामने वाला भी कह रहा है आप भी कह रहे हो, बस भावनाओं में बहकर आप सारी बातें उनको बोल देते हो। किसी भी कंडीशन में, किसी भी सूरत में आप चार दोस्तों या पांच दोस्तों या आप परिवार में या रिश्तेदारी में कहीं पे बैठे हो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अपना दिमाग से काम ले, भावनाओं में मत बहे। अगर आप भावनाओं में बहोगे ना तो सारी बातें अपने रिश्तेदारों को, अपने परिवार को, अपने दोस्तों को बता दोगे, और जब बताओगे तो नुकसान तो आपको झेलना पड़ेगा। बोले कम और सुनने की आदत ज़्यादा डाले। ध्यान रखना, जो इंसान बोलते कम है और सुनते ज़्यादा है ना, वो कभी अपनी बातें शेयर नहीं करते, उनकी हर बातें सीक्रेट रहती है अपने दिल में। बड़े बड़े लोग क्या कहते हैं, सुनो ज़्यादा और बोलो कम। उससे क्या होता है, उससे यही होता है कि दूसरे अगर आपको कुछ कहेगा ना तो आपको नॉलेज बढ़ेगा और दूसरों की बातें आप सुनोगे, दूसरों के राज आप सुन सकोगे। इस ये आदत एकदम डेवलप नहीं होती, धीरे धीरे आप इसको डेवलप करो। कहीं पे भी अगर आपको बोलना है तो वाकई में आपकी रिक्वायर-, रिक्वायरमेंट है बोलने की तो ही बोलो, बाकी आप चुप रहो, बोलो मत।
जितना आप कम बोलोगे ना, उतनी ज़्यादा बातें आप लोगों की सुनोगे और आप अपनी बातें, खुद की बातें, सीक्रेट बातें लोगों को नहीं बताओगे। क्यों? क्योंकि आपकी आदत ही नहीं है ज़्यादा बोलने की। आपकी तो ज़्यादा बोलने की आदत नहीं है, आपकी तो ज़्यादा सुनने की आदत है। तो आप भी चाहते हो कि आपके सीक्रेट छुपे रहे, आपके राज किसी को पता ना चले, तो सबसे पहले यही करना, आप सुनना ज़्यादा और बोलना कम। पहले का नुकसान याद कर लेना। कभी-कभी क्या होता है, आपने पहले भी ऐसी कोई सीक्रेट की बातें कही और आपको नुकसान उठाना पड़ा होगा, बिल्कुल डेफिनेटली होता है। लेकिन जब भी आप कुछ नई बातें शेयर करने जा रहे हो ना, तो ये बात जरूर देखें, अरे यार ये बात शेयर नहीं करनी यार, पहले भी मैंने वो कही थी, मुझे नुकसान उठाना पड़ा, मुझे लॉस उठाना पड़ा। तो जब भी आप बात शेयर करने की मन में आए ना, तो पहले सोच लेना, नहीं नहीं यार ये बात शेयर नहीं करना है, ये करूँगा तो मुझे पहले वो नुकसान हुआ था, अब भी हो सकता है। ये आदत भी आपको बातें शेयर करने से रोकेगी। जब भी आपका मन कहे कि यार ये बात मुझे बतानी चाहिए, तो सोचना कि यार ये बात बताऊंगा तो मुझे कितना नुकसान होगा, अपना नुकसान याद कर लेना। फिर सामने वाले को, परिवार को, रिश्तेदारों को, दोस्तों को बात बताना, बाकी मत बताना। सीक्रेट है तो आपके सीक्रेट आपके दिल में ही दफन होने चाहिए। आप कोई बात बता रहे हो तो सोचना, दिमाग लगाना, क्या इससे मुझको क्या नुकसान होगा। अगर नुकसान हो रहा है तो बात किसी भी हालत में, किसी भी कंडीशन में सामने वालों को नहीं बतानी, अपने दिल में दबा के रखनी है। इसलिए जब भी कोई बात शेयर करो उससे पहले अपना नुकसान याद कर लेना। बहुत से लोग क्या करते हैं, अरे यार सर सामने वाले अपने दिल की बातें शेयर करते तो हम भी शेयर करने लग जाते हैं। सामने वाले आपसे दिल की बातें शेयर करे तो करने दे। क्यों? क्योंकि वो तो गलती कर रहे हो, आप क्यों गलती कर रहे हो? आप शेयर मत करो, किसी भी कंडीशन में शेयर मत करो। बहुत से लोग ये कहते हैं सर सामने वाले अपने दिल की बातें हमारे सामने खोल के रख देते हैं, तरह तरह के राज हमें बताने बताते हैं, तो हम भी कुछ बता देते हैं। बताने दो ना सामने वाले को, आप क्यों बता रहे हो? सामने वाले को तो नुकसान होगा, आपको भी होगा ना। आप अपना राज बताओगे उनकी बातों में आकर, लेकिन फिर क्या होगा? नुकसान तो उठाना पड़ेगा। आपका राज सामने वालों को पता चल जाएगा, आपकी कमजोरी सामने वालों को पता चल जाएगी, आपका अपमान हुआ सामने वालों को पता चल जाएगा, आपकी कहीं हंसी उड़ी सामने वालों को पता चल जाएगा, और वह वही व्यक्ति सामने वाला कहीं तीसरी जगह आपकी बात करेगा और आपकी मजाक उड़ाएगा। इसलिए सामने वाला, अगर आप चार जने पांच जने बैठे और ऐसे बातें करो और सामने वाले आपसे बातें शेयर कर रहे हैं तो करने दे, आप शेयर मत करना, आप अपना दिल में ही दबा के रखना बात। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आप अपने share karne ki aadat को रोक सकते हो। आप अपने सीक्रेट छुपा सकते हो। सीक्रेट छुपाना बहुत जरूरी है। कुछ राज ऐसे होते हैं जो दिल में ही दफन रहते हैं, बाहर नहीं आते। जब भी बाहर आते हैं ना तो वह तूफान खड़ा कर देते हैं और वह आपके लिए नुकसान खड़ा कर देते हैं। इसलिए कुछ राज हमेशा राज ही रखना।